जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel R one GK study में। वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान 2024 से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में। सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो आपका सबसे पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एक, भारत के किस राज्य में बेटका की गुफाएँ आपको स्थित है? इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है आपको, भारत के किस राज्य में भीम बेटका आपको गुफाएँ जो हैं वो आपको स्थित है फ्रेंड्स? तो मध्य प्रदेश राज्य में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। मध्य प्रदेश राज्य में आप भीम बेटका आपको गुफा आपको स्थित है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, भारतीय संविधान को किसने आपको अंगीकृत किया था? इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है आपको, भारतीय संविधान को किसने आपको अंगीकृत किया था? तो संविधान सभा द्वारा, लोकसभा द्वारा, राज्यसभा द्वारा या राष्ट्रपति द्वारा। याद रखेंगे ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। संविधान सभा के द्वारा संविधान को अंगीकृत किया गया था। ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, पृथ्वी पर जीवन के लिए आवश्यक सबसे महत्वपूर्ण गैस आपको कौन सी है? जो पृथ्वी पर आपको जीवन के लिए महत्वपूर्ण गैस है आपको, वो आपको कौन सी है? तो फ्रेंड्स ऑक्सीजन वो महत्वपूर्ण गैस है पृथ्वी पर जीवन के लिए। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर चार, पानीपत की तीसरी लड़ाई आपको किस वर्ष आपको लड़ी गई थी? जो पानीपत की आपको तीसरी लड़ाई है वो आपको किस वर्ष में लड़ी गई है? तो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत की तीसरी लड़ाई आपको लड़ी गई थी। याद रखेंगे इस प्रश्न को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, किस मुगल शासक ने ताजमहल का आपको निर्माण करवाया था? किस मुगल शासक ने? तो शाहजहां ने आपको ताजमहल का निर्माण किसने आपको करवाया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे शाहजहां ने आपको ताजमहल का निर्माण आपको करवाया था। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर छः, कौन सी नदी दक्षिण गंगा के नाम से आपको जानी जाती है? वो कौन सी नदी है जिसे आपको दक्षिण गंगा के नाम से आपको जाना जाता है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे गोदावरी नदी को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा के नाम से आपको जाना जाता है। सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सात, ब्रह्म समाज की स्थापना आपको किसने की थी? तो ब्रह्म समाज की जो स्थापना है आपको राजा राम मोहन राय। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से आपको जाना जाता है? वो कौन सा ग्रह है जिसे आपको लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? फ्रेंड्स याद रखेंगे मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से आपको जाना जाता है। किस ग्रह को? तो मंगल ग्रह को। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर नौ, पंचतंत्र की रचना आपको किसने की थी? पंचतंत्र की जो रचना है वो आपको किसने की है? तो विष्णु शर्मा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। विष्णु शर्मा ने आपको पंचतंत्र की आपको रचना की थी।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, धनराज पिल्ले किस खेल से आपको संबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट ये प्रश्न है आपको, धनराज पिल्ले किस खेल से आपको संबंधित है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे हॉकी से संबंधित है आपको धनराज पिल्ले। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, हॉकी से संबंधित है धनराज पिल्ले। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, गीता किस महाकाव्य की हिस्सा है? गीता आपको किस महाकाव्य की हिस्सा है? तो महाभारत की आपको हिस्सा है फ्रेंड्स गीता। ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में बार बार देखने को मिलते हैं, तो महाभारत की आपको हिस्सा है गीता। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर बारह, ऑपरेशन ब्लू स्टार किस स्थान पर आपको हुआ था? ऑपरेशन ब्लू स्टार जो है वो आपको किस स्थान पर हुआ है? तो स्वर्ण मंदिर अमृतसर में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, स्वर्ण मंदिर अमृतसर में आपको ऑपरेशन ब्लू स्टार आपको हुआ था। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह, कौन सा तत्व पानी के साथ मिलकर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करता है? वो कौन सा तत्व है जो आपको पानी में पानी के साथ मिलकर आपको हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करता है? तो सोडियम। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, सोडियम आपको पानी के साथ मिलकर आपको हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत का सबसे पुराना पर्वत श्रृंखला आपको कौन सा है? भारत की सबसे पुरानी जो पर्वत श्रृंखला है वो आपको कौन सी है फ्रेंड्स? तो अरावली। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत में योजना आयोग की स्थापना आपको कब हुई थी? भारत में योजना आयोग की जो आपको स्थापना है वो आपको कब हुई? तो 1950 में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, 1950 ईस्वी में भारत में आपको योजना आयोग की स्थापना हुई थी। तो नेक्स्ट प्रश्न को बढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, एशियाई शेर का मुख्य निवास स्थान आपको कहाँ है? एशियाई शेर का मुख्य निवास स्थान है आपको गिर वन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, गिर वन में आपको स्थित है एशियाई शेर का मुख्य निवास स्थान। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह, कौन सी नदी भारत और बांग्लादेश के प्राकृतिक सीमा आपको बनाती है? वो कौन सी नदी है जो भारत और बांग्लादेश के बीच आपको प्राकृतिक सीमा बनाती है? तो ब्रह्मपुत्र वो आपको नदी है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर अठारह, संविधान शब्द किस देश से आपको लिया गया है? संविधान शब्द जो है वो आपको किस देश से आपको लिया गया है? तो फ्रांस से आपको लिया गया है संविधान शब्द। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, संविधान शब्द आपको किस देश से लिया गया है? तो फ्रांस से लिया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, गंगा नदी का उद्गम स्थल आपको कहाँ पर है? गंगा नदी का जो आपको उद्गम स्थल है वो गोमुख में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, गोमुख में आपको गंगा नदी का उद्गम आपको स्थल है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर बीस, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय आपको कहाँ पर स्थित है? डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो मुख्यालय है वो आपको जेनेवा में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट थे एग्जाम से रिलेटेड। तो मैं ऐसा वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो पसंद है वीडियो को जरूर लाइक कर दे। हमारे चैनल पहली बार हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि किसी वीडियो का pdf चाहते हैं तो हमारे telegram channel से जरूर जुड़िएगा, जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।